अगर आपके पास vivo का कोई भी स्मार्टफोन है, उसमें जब call aane par डिस्प्ले पे लाइट है नहीं आ रही है, क्या आपके पास vivo का फ़ोन है उसमें call aane par screen light band हो जाती है या फिर लाइट आ ही नहीं रही है, तो आपको कैसे उसे फिक्स करना है। देखो इस वीडियो को आप पूरा देख लीजिए और यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, यानी कि सॉल्व या कैसे सही करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको इस वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE करके ऑल नोटिफिकेशन को दबा देना होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर जो भी फालतू के एप्लीकेशन होते हैं उन्हें आप अनइंस्टॉल कर दीजिए। इस तरीके से लॉन्ग प्रेस करेंगे और यहाँ से सीधा आप अनइंस्टॉल कर दीजिए, ठीक है। जैसे मैंने अनइंस्टॉल किया, फालतू के एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में नहीं रखना है, सबसे पहले तो ये आप कर लीजिए। उसके बाद आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको देखना है आपका यहाँ पे वो होगा, यानी कि ऐप्स जो होते हैं वहाँ पे आपको चले जाना है। इस तरीके से यहाँ पे जब ऐप्स में जाएंगे तो ऐप लिस्ट में आपको जाना होगा इस तरीके से। यहाँ पे आप इस तरीके से ये लोडिंग होगा, ठीक है। आप जहाँ पर भी आपके ऐप्स हैं vivo फ़ोन के अंदर वहाँ पे चले जाना होगा। यहाँ टू डॉट्स पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लिखना है सिस्टम लॉन्चर, ठीक है, इस तरीके से यहाँ सिस्टम लॉन्चर लिखिए इस तरीके से। ये देख सकते हैं यहाँ पे अभी सिस्टम, सिस्टम लॉन्चर ये देख सकते हैं आ गया है। तो यहाँ पे इस तरीके से इसे आप फोर्स स्टॉप कर दीजिए। स्टोर यूज़ पे क्लिक करके इसका क्लियर कैश क्लियर डाटा कर दीजिए। उसके बाद यहाँ परमिशंस पे क्लिक करेंगे, परमिशन आप यहाँ सभी दे दीजिए, फ़ोन की परमिशन दे दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज की परमिशन दे देनी है। उसके बाद आप यहाँ देखेंगे यहाँ पे होगा आपका परमिशंस, परमिशंस खैर दे ही दी है। नोटिफिकेशन होगा, ये आप ऑन कर लीजिए, ठीक है। इस तरीके से बंद हो तो इसे आप ऑन कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ से बैक चलना है। जैसे ही आप यहाँ से बैक चलेंगे उसके बाद आपको एक काम और करना है, जैसे कि आपको जाना है अपने, ए, प्ले स्टोर के अंदर और यहाँ पे आपको लिखना है फ़ोन बाय गूगल। इस तरीके से लिखेंगे फ़ोन बाय गूगल, ठीक है, इसमें लिख दिया फ़ोन बाय गूगल लिखेंगे, ये देखो लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे ये एप्लीकेशन आएगी, इसे आप अपडेट कर लीजिए, ठीक है। अपडेट करने के बाद यहाँ ज्वाइन बीटा होगा तो आप इसे ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, बीटा में, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ ज्वाइन कर लिया। उसके बाद आप बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद आपको सिंपल से एक काम और करना है। आप अपने, अ, vivo स्मार्टफोन के अंदर जो फाइल मैनेजर होता है उस पर आप क्लिक करेंगे। फाइल मैनेजर पे जब आप क्लिक करेंगे उसमें तो आपका ऊपर ही मिलेगा फ़ोन स्टोरेज, पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके फ़ोन में मिलेगा ऐप्स, ऐप्स पे क्लिक करना है। और यहाँ पे यदि आपको इस तरीके से ऐप्स शो नहीं हो रहे हैं तो बताऊँगा आपको क्या करना है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे लोडिंग हो रहा है तो लोडिंग आपको यहाँ होने देना है। उसके बाद आपके फ़ोन के अंदर जितने भी ऐप होंगे उनका आप क्लियर कैच कर दीजिए एक एक करके, ठीक है, इस तरीके से उसका आप क्लियर कैच कर दीजिए, जैसे मैं कर रहा हूँ इसी तरीके से आपको सभी का करना है, ठीक है। ये देख सकते हैं इस तरीके से सभी का आप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ से बैक चले आइए। उसके बाद आपको एक सेटिंग और करनी है अपने मोबाइल की सेटिंग में ही जाके, जहाँ पे आपके ऐप्स होते हैं उस वाले चले जाना है, ठीक है, ऑप्शन में, जैसे कि मेरे ऐप लिस्ट में है तो आपके भी होंगे, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे फिर से शो सिस्टम पे, तो यहाँ पे आपको लिखना है फ़ोन, केवल फ़ोन लिख दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ चार ऑप्शन शो हो जाएंगे, आपके फ़ोन में दो या एक कोई भी शो हो रहा है। तो जैसे कि फ़ोन सर्विस है, आपके फ़ोन में अदर कोई होगा तो उसे आप यहाँ से फोर्स स्टॉप कर दीजिए और क्लियर कैच और क्लियर डाटा इसका कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा मैनेज नोटिफिकेशन, तो नोटिफिकेशन में आप चेक कर लीजिए दोनों यहाँ पे टिक है कि नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ डॉट्स यहाँ लगा हुआ है कि नहीं, डू नॉट डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कॉल फ़ोन इस तरीके से मिलेगा, इसे भी सेम वही आप कर लीजिए इसमें, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, सेम प्रोसेस वही है। तो यहाँ आप इस तरीके से देख लीजिए, आप ऑफ है तो इसे ऑन कर लीजिए। उसके बाद आपको एक ही काम करना है, अब यहाँ से आप बैक चले आइए। बैक आने के बाद आपको अपने vivo मोबाइल के अंदर ये देखना है कि सॉफ्टवेयर अपडेट तो नहीं आया है, तो यहाँ सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए। अगर आपका सॉफ्टवेयर अपडेट है तो अच्छी बात है, नहीं है तो उसे आप यहाँ से अपडेट कर लीजिए, सॉफ्टवेयर अपडेट, ठीक है। अपडेट करने के बाद आपको इस तरीके से वापस जाना है, तो यहाँ पे आपको अब यहाँ पे सेटिंग में फिर से जाना है, तो लिखना है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली, ठीक है। ये देख सकते हैं इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पे आप अपने जो सिस्टम सेटिंग है उसे आप रीसेट कर दीजिए, नेटवर्क सेटिंग को भी रीसेट कर दीजिए। उसके बाद आपको जो प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। हाँ, एक काम और करना है आपको अपने फ़ोन के अंदर डू नॉट डिस्टर्ब वाला जो है, जैसे कि डू नॉट डिस्टर्ब वाला ये मोड है, ये आपका यदि ऑफ है इस तरीके से आपका जो ऑफ है, ठीक है, तो यानी कि ऑन है तो इसे आप ऑफ कर दीजिए, ठीक है, जैसे मैंने कर दिया। तो फिलहाल लेता हूँ इस वीडियो में, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सही हो गई होगी, आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। जय हिंद, वंदे मातरम।